राजस्थान की सियासी घमासान तेज हो चुका है और इसके बीच Sachin Pilot को मनाने का प्रयास लगातार किया जा रहा है, लेकिन इसके साथ साथ जिस तरह की जानकारियां मिल रही हैं कि Congress के कुछ विधायक जो Gurugram में ठहराए गए थे उसमें से कुछ विधायकों को इसी बेस्ट वेस्टर्न रिजॉर्ट क्लब के अंदर लाया गया और बताया जा रहा है कि परसों देर रात इन विधायकों को यहाँ लाया गया, जबकि कुछ विधायकों को I T C grand hotel के अंदर ठहराया गया है। और ये एक रिजॉर्ट है और पूरी तरह से कह सकते हैं कि यहाँ जिस तरह की सुरक्षा परसों बढ़ाई गई थी उसके साथ साथ अभी भी यहाँ बाकायदा बैरिकेड्स लगाकर पुलिस तैनात की गई है। और इस तरह की जो जानकारियाँ मिल रही हैं कि जिस तरह की स्थिति है उस स्थिति को देखते हुए, क्योंकि जो राजनीतिक घमासान राजस्थान में हो रहा है उस बीच गहलोत सरकार कहीं ना कहीं संकट में है और इस संकट से बाहर लाने के लिए कोशिश यही है कि सरकार कैसे बचाई जाए। लेकिन सरकार बचाने के साथ साथ जो Congress के विधायक हैं वो लगातार बागी हो रहे हैं और इसी को लेकर जो Gurugram में विधायक लाए गए थे यही उम्मीद थी कि यही संभावना थी कि इन विधायकों से मिलने कोई बड़ा नेता आ सकता है, क्योंकि Sachin Pilot को भी दिल्ली में बताया जा रहा है तो वो भी इन विधायकों से मिलने आ सकते हैं। इस तरह की संभावनाएं जताई जा रही हैं। लेकिन जिस तरह की स्थिति बनी हुई है उस बीच ये तो निश्चित है कि गहलोत सरकार को कहीं ना कहीं एक बड़ा संकट आन खड़ा हुआ है। Gurugram से कैमरामैन जगदीश तोमर के साथ देवेंद्र भारद्वाज, इंडिया न्यूज़।